हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं Abhay Kumar Class 12 Physics भौतिकी के स्टूडेंट्स के लिए Chapter 9 किरण प्रकाशिकी तथा प्रकाशीय यंत्र Ray Optics and Optical Instruments का एक विशेष वीडियो Part 1 डिस्कस करने जा रहा हूं, जिसमें केवल महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्नों multiple important multiple choice objective questions को डिस्कस किया जाएगा, जो विभिन्न स्टेट्स बोर्ड्स एग्जामिनेशंस तथा सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए अति लाभदायक होगा। स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज, बहुविकल्पीय महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय वस्तुनिष्ठ प्रश्न। निम्न प्रश्नों में से सही विकल्प का चयन करें। Correct select sorry select correct options in the following questions. Question number 1 है, वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब वर्चुअल इमेज निम्न में से किस दर्पण मिरर से प्राप्त होता है? ए ऑप्शन ए है समतल दर्पण से, ऑप्शन बी है अवतल दर्पण से और कंकेव मिरर से, ऑप्शन सी है उत्तल दर्पण से फ्रॉम कॉन्वेक्स मिरर, डी इनमें किसी से नहीं। तो वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब जब वस्तु को अवतल दर्पण के ध्रुव पोल तथा फोकस के बीच रखा जाता है, एकमात्र स्थिति में अवतल दर्पण द्वारा आभासी वर्चुअल या काल्पनिक तथा सीधा प्रतिबिंब बनता है जो वस्तु की अपेक्षा बड़ा होता है, जबकि उत्तल दर्पण की सहायता से वस्तु की अपेक्षा छोटा प्रतिबिंब तथा आभासी प्रतिबिंब प्राप्त किया जाता है। एक स्थिति में केवल जब वस्तु को उत्तल दर्पण के ध्रुव पर रखा जाता है, पोल पर रखा जाता है, तो वस्तु के बराबर आकार का ही आभासी प्रतिबिंब प्राप्त होता है, अन्यथा उत्तल दर्पण की सहायता से हमेशा आभासी एवं छोटा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, जबकि अवतल दर्पण की सहायता से एक स्थिति में वस्तु से बड़ा एवं आभासी प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है। तो सही विकल्प इसमें होगा बी, अवतल दर्पण से वस्तु से बड़ा आभासी प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है। तो असल, ऑप्शन बी को यहाँ, ऑप्शन बी सही है, इसको मैं टिक करता हूँ। लेकिन परीक्षा में, परीक्षाओं में ट्वेल्थ बोर्ड की परीक्षाओं में O M R sheet provide किया जाता है, तो उसमें बी का जो सर्किल है, ऑप्शन बी अगर सही है तो बी के सर्किल को पूर्ण रूपेण, पूर्ण रूप से रंगना होगा, कलर करना होगा ब्लू पेन से या ब्लैक पेन से।
अब क्वेश्चन नंबर टू देखा जाए, उत्तल दर्पण से सदैव प्रतिबिंब बनता है। उत्तल दर्पण से सदैव प्रतिबिंब कहाँ कहाँ बनता है इसके बारे में है। उत्तल दर्पण कॉन्वेक्स मिरर से ऑलवेज इमेज फॉर्म होता है, तो कहाँ फॉर्म होता है? ऑप्शन ए है, विकल्प ए है वक्रता केंद्र एवं फोकस के बीच, मतलब उत्तल दर्पण के वक्रता केंद्र एवं फोकस के बीच। विकल्प बी है, ऑप्शन बी वक्रता केंद्र एवं अनंत के बीच, between optical centre and infinity, that is between pole and between centre of, sorry, between centre of curvature and infinity. C ध्रुव तथा फोकस के बीच, between pole and focus, and D इनमें से किसी भी स्थिति में नहीं, नन ऑफ these. सही विकल्प होगा उत्तल दर्पण से सदैव प्रतिबिंब बनता है ध्रुव तथा फोकस के बीच में। उत्तल दर्पण कॉन्वेक्स मिरर से सदैव प्रतिबिंब हमेशा प्रतिबिंब बनता है जब वस्तु कहाँ बनता है, वह प्रतिबिंब बनता है ध्रुव तथा फोकस के बीच में। ध्रुव तथा फोकस के बीच में प्रतिबिंब बनता है उत्तल दर्पण की सहायता से। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही है, विकल्प सी सही है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री, एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर है। उत्तल दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक चिन्ह परिपाटी से मानी जाती है। एक वस्तु दर्पण के सामने, एक दर्पण, एक वस्तु दर्पण के सामने ध्रुव से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे जाने पर प्रतिबिंब की दूरी ध्रुव से होगी। विकल्प ए है 40 सेंटीमीटर, विकल्प बी है 10 सेंटीमीटर, विकल्प सी है 20 सेंटीमीटर, विकल्प डी है अनंत पर। तो यहाँ उत्तल दर्पण की फोकस दूरी एफ दिया है, small F equal to plus twenty centimetre, और वस्तु दर्पण के ऑब्जेक्ट दर्पण के सामने है ध्रुव से, उसके पोल से, उत्तल दर्पण के पोल से 20 सेंटीमीटर की दूरी पर। तो वस्तु को हमेशा दर्पण या लेंस से बाईं ओर रखा जाता है, तो वैसी स्थिति में वस्तु की दूरी हमेशा ऋणात्मक होगी। तो u equal to, वस्तु की दूरी को u संकेत से सूचित किया जाता है, u equal to minus twenty centimetre, तथा उत्तल दर्पण की फोकस दूरी f equal to plus twenty centimetre है। प्रतिबिंब की दूरी ध्रुव से पूछा जा रहा है, पूछा गया है इस क्वेश्चन में, भी कितना होगा प्रतिबिंब की दूरी ध्रुव से, प्रतिबिंब की दूरी इमेज डिस्टेंस को भी संकेत से सूचित किया जाता है। तो प्रतिबिंब की दूरी इसमें 10 सेंटीमीटर होगी, 10 सेंटीमीटर, विकल्प बी सही है। कैसे होगी? दर्पण सूत्र होता है mirror formula, one by V plus one by U equal to one by F, therefore one by V equal to one by F minus one by U. One by U को राइट हैंड साइड में ले गए, दाएँ पक्ष में, तो one by V equal to one by V equal to one by F minus one by U, और एफ का मान है कितना, 20 सेंटीमीटर, तो F equal to one by बीस हो गया, प्लस बीस minus one by U, U equal to minus बीस, तो वन बाई बीस माइनस माइनस वन बाई बीस, तो वन बाई बीस प्लस वन बाई बीस, that is one by बीस प्लस वन बाई बीस, that is one by twenty plus one by twenty, that is two by twenty, that is one by ten twenty, one by V equal to one by twenty, therefore V equal to ten, V, one, sorry two by twenty, that is one by ten.
One by V equal to two by twenty, one by twenty plus one by twenty, twenty LCM हो जाएगा, one plus one, two by twenty, that is one by ten, therefore V equal to ten centimetre. उल्टा हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा, one by V equal to one by twenty, therefore V equal to, V equal to, V equal to ten centimetre. Two by twenty, two by twenty, one by V equal to two by twenty, that is one by ten, therefore V equal to ten centimetre. तो सही विकल्प होगा इसमें बी सही है, ten centimetre. O M R sheet में विकल्प बी को कलर करना होगा ब्लू या ब्लैक पेन से, ब्लैक पेन से। नाउ क्वेश्चन नंबर फोर, जब प्रकाश की किरण कांच की पट्टी ग्लास स्लैब में प्रवेश करती है तो इसका तरंग लंबाई, तरंग दैर्ध्य, ऑप्शन ए है घटता है, बी बढ़ता है, सी अपरिवर्तित रहता है, डी इनमें से कोई नहीं। यह एक महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है जो कि ट्वेल्थ बोर्ड्स की परीक्षाओं में पूछा जाता है, स्टेट बोर्ड्स की परीक्षाओं में। जब प्रकाश की किरण कांच की पट्टी में प्रवेश करती है तो इसका तरंग लंबाई ऑप्शन ए है विकल्प ए घटता है, ऑप्शन बी है बढ़ता है, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहता है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। जब प्रकाश की किरण कांच की पट्टी में प्रवेश करती है तो उसकी चाल घट जाती है। निर्वात में प्रकाश की चाल या हवा में प्रकाश की चाल अधिकतम होती है। उसके बाद जब कांच में जल में प्रवेश करेगा तो चाल घटेगा, कुछ घटेगा। फिर कांच में प्रवेश करेगी, प्रकाश किरण प्रवेश करेगी तो उसका चाल घट जाएगा। चाल घटेगा तो अपवर्तनांक होता है mu equal to C by V, तो V equal to C by mu, तो चाल घटेगा mu equal to C by V, चाल घटेगा तो अपवर्तनांक बढ़ेगा, और अपवर्तनांक बढ़ेगा तो तरंग लंबाई घटेगा। क्यों? क्यों अपवर्तनांक, अपवर्तन लंबाई ये माध्यम का अपवर्तनांक, किसी प्रकाश किरण के लिए माध्यम का अपवर्तनांक तथा प्रकाश उस प्रकाश तरंग की तरंग उस प्रकाश किरण की तरंग लंबाई के बीच संबंध होता है। कौची का सूत्र म्यू, म्यू बराबर A plus B by lambda square, अर्थात म्यू समानुपाती होता है वन बाई लेमडा स्क्वायर के, म्यू समानुपाती होता है वन बाई लेमडा स्क्वायर के। तो जब प्रकाश की किरण, जब प्रकाश की कोई किरण कांच के कांच में, कांच के स्लैब में प्रवेश करती है तो कांच के स्लैब में प्रवेश करने पर क्या होगा, चाल घट जाती है और अपवर्तनांक होता है निरपेक्ष अपवर्तनांक, निर्वात में प्रकाश की चाल बटा माध्यम में प्रकाश की चाल, mu equal to C by V. तो भी घटा, भी चूंकि नीचे में है, mu equal to C by V denominator में है, तो भी का वैल्यू घटेगा तो अपवर्तनांक बढ़ जाएगा, और यहाँ अपवर्तनांक बढ़ जाएगा तो लेमडा का वैल्यू घट जाएगा। म्यू समान mu varies as one by lambda square Cauchy का सूत्र से, therefore lambda square equal to one by mu, one by mu लिखा जा सकता है, lambda square one by mu. तो म्यू का वैल्यू क्या हो गया, प्रकाश की चाल घटने से जब प्रकाश किरण ग्लास स्लैब कांच की पट्टी में प्रवेश करेगी तो प्रकाश की चाल घटेगी तो अपवर्तनांक का मान बढ़ जाएगा, म्यू बराबर सी बाई we formula से सूत्र से। तो भी का मान, भी का मान घट जाएगा तो म्यू का मान बढ़ जाएगा। अब म्यू का मान बढ़ेगा, नीचे डिनोमिनेटर में म्यू है तो लेमडा का मान क्या होगा, lambda lambda square varies as one by mu, therefore lambda varies as one by root mu. तो म्यू का वैल्यू बढ़ेगा तो तरंग लंबाई का वैल्यू घटेगा। तो इस प्रकार तरंग लंबाई के बढ़ने से माध्यम का अपवर्तनांक, माध्यम का तरंग लंबाई के बढ़ने से माध्यम का अपवर्तनांक, जब प्रकाश की किरण कांच की पट्टी में प्रवेश करती है तो इसका तरंग, तरंग लंबाई, तरंग लंबाई का मान क्या हो जाएगा, अपवर्तनांक बढ़ जाएगा, चाल बढ़े, चाल बढ़ेगी, चाल घट जाएगी। ग्लास स्लैब में प्रकाश किरण प्रवेश करेगी, चाल घटेगी, अपवर्तनांक बढ़ेगा। जब अपवर्तनांक बढ़ेगा तो तरंग लंबाई का मान घट जाएगा कौची के सूत्र से, lambda square varies as one by mu. तो इसलिए प्रकाश की तरंग लंबाई घटता है। ऑप्शन ए सही है और इसको मैंने एक्सप्लेन भी किया आप लोगों की सुविधा के लिए। अदरवाइज इतने समय में एक क्वेश्चन और भी मैं पढ़ लेता, डिस्कस कर लेता, लेकिन जो भी प्रश्न का उत्तर होना चाहिए तो लॉजिकली होना चाहिए, जिससे कि सभी स्टूडेंट्स उसको खुद भी एक्सप्लेन कर सकें, समझ सकें। क्वेश्चन नंबर फाइव, तरंग लंबाई के बढ़ने से माध्यम का अपवर्तनांक ऑप्शन ए बढ़ता है, ऑप्शन बी घटता है, ऑप्शन सी अपरिवर्तित रहता है, अनचेंज्ड, ऑप्शन डी पहले बढ़ता है एवं बाद में घटता है, first increases and then decreases. Increase करता है। तरंग लंबाई के बढ़ने से माध्यम का अपवर्तनांक, अभी हमने देखा तरंग लंबाई बढ़ेगा, म्यू कौची का सूत्र भी हमने देखा, mu varies one by lambda square, that is mu equal to A plus B by lambda square, जहाँ ए तथा बी कौची नियतांक है, और तो अपवर्तनांक और तरंग लंबाई में रेसिप्रोकल संबंध होता है। तो यहाँ प्रश्न है इसी से रिलेटेड, क्वेश्चन चार से रिलेटेड, तरंग लंबाई के बढ़ने से माध्यम का अपवर्तनांक, तो तरंग लंबाई बढ़ेगा, लेमडा बढ़ेगा तो माध्यम का अपवर्तनांक म्यू क्या होगा, घटेगा, क्योंकि तरंग लंबाई डिनोमिनेटर में है, हर में है, तो लेमडा बढ़ेगा तो अपवर्तनांक घटेगा। क्लियर है, mu varies one by lambda square Cauchy का सूत्र से। तो तरंग लंबाई के बढ़ने से माध्यम का अपवर्तनांक घटता है, तो इसमें, इसमें ऑप्शन बी सही है। इस प्रश्न में ऑप्शन बी में घटता है तो ऑप्शन बी सही है। ऑप्शन बी के सर्किल को ब्लू या ब्लैक पेन से कलर करना होगा, पूरा रंगना होगा, पूर्ण भाग को, अधूरा नहीं छोड़ना होता है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स, जल तथा कांच का अपवर्तनांक क्रमशः चार बटा तीन एवं तीन बटा दो है। जल का अपवर्तनांक चार बटा तीन एवं जल का अपवर्तनांक चार बटा तीन एवं कांच का अपवर्तनांक, कांच का अपवर्तनांक थ्री बाई टू, या इस प्रश्न में यहाँ पर फाइव बाई थ्री है एक्चुअली, ऐसे कांच का अपवर्तनांक थ्री बाई टू भी होता है, लेकिन यहाँ पर फाइव बाई थ्री है। एक प्रकाश की किरण, एक प्रकाश किरण कांच से जल में जा रही है तो क्रांति कोण क्या होगा? साइन इनवर्स फोर बटा फाइव, बी साइन इनवर्स पाँच बटा चार five by four, C sine inverse one by two, D sine inverse दो बटा एक। तो अपवर्तनांक और क्रांति कोण में, अपवर्तनांक और क्रांति कोण के लिए फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पर प्रकाश की किरण जल तथा कांच का अपवर्तनांक दिया हुआ है दोनों का, अब प्रकाश की किरण कांच से जल में जा रही है तो क्रांति कोण क्या होगा, तो ये करना है। तो स्नेल का नियम से हम जानते हैं कि sine i by sine r equal to mu two by mu one, one mu two by mu one. तो यहाँ प्रकाश किरण कांच से जल में जा रही है, कांच से ग्लास से जल में जा रही है, तो जल का, कांच सघन माध्यम है और कांच की अपेक्षा जल विरल माध्यम है, तो जल का अपवर्तनांक कांच के सापेक्ष हो जाएगा। तो उस स्थिति में sine i by sine r, ऐसे अपवर्तनांक और सघन माध्यम का अपवर्तनांक और क्रांति कोण में संबंध होता है mu equal to one by sine C, तो C equal to mu equal to one by sine C, so C equal to one by sine mu, one by sine mu.
तो वैसी स्थिति में ए, और स्नेल का अपवर्तन नियम से sine i by sine r equal to sine i by sine r equal to mu two by mu one. अब प्रकाश अगर पहले माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो mu two by mu one, और दूसरा से पहला में जाता है तो mu one by mu two. तो यहाँ पर प्रकाश किरण कांच से जल में जा रही है तो साइन आई, और क्रांति कोण के लिए क्या होता है, अपवर्तन कोण आर का वैल्यू 90 डिग्री होता है, और उस स्थिति में आपतन कोण आई को क्रांति कोण कहा जाता है। तो साइन आई का मतलब sine C, sine C equals to बटा साइन आर, साइन 91 हो गया। और प्रकाश किरण जा रही है किसमें, प्रकाश का निकालना है, कांच से जल में जा रही है, तो कांच से जल में जा रही है तो आ, क्या होगा, यहाँ हम लिख सकते हैं म्यू जल में जा रही है तो म्यू डब्लू दाएं साइड में और जी बाएं साइड में, मतलब जल का अपवर्तनांक कांच के सापेक्ष, that is mu W, mu W बटा म्यू जी, म्यू डब्लू बटा म्यू जी, और म्यू डब्लू का मान कितना है दिया है, म्यू डब्लू का मान है चार बटा तीन, चार बटा तीन, और म्यू, म्यू जी का मान कितना है, म्यू जी का मान कांच का अपवर्तनांक का मान है पाँच बटा तीन, पाँच बटा तीन, तीन से तीन का कैंसिल हो गया तो चार बटा पाँच, मतलब साइन सी इक्वल टू क्रांतिक कोण का sine, angle of sine equal to four by five, इसलिए सी इक्वल टू क्या हो जाएगा sine inverse four by five. तो ऑप्शन ए सही है इसमें, साइन इनवर्स चार बटा पाँच, और हमने स्नेल का नियम का उपयोग करके इसे प्राप्त भी किया। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स डिस्कस हुआ, क्रांतिक कोण सी का मान जब प्रकाश किरण कांच से जल में जा रही है तो क्रांतिक कोण होगा sine C equal to G mu W, that is mu W by mu G, मतलब जल का अपवर्तनांक बटा कांच का अपवर्तनांक। जिस माध्यम में प्रकाश जाती है उसके अपवर्तनांक को ऊपर में लिखा जाता है, और जिस माध्यम से जब प्रकाश जाती है उस माध्यम को बटा में नीचे लिखा जाता है, उसके अपवर्तनांक को बटा में नीचे लिखा जाता है। अब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सेवन, माध्यम वन से माध्यम दो को जाने वाली प्रकाश पुंज के लिए क्रांतिक कोण थीटा है। प्रकाश का वेग माध्यम वन में भी है तो प्रकाश का वेग माध्यम दो में होगा। विकल्प ए है, option A V under bracket one minus cos theta, option B V upon sine theta, C V upon cos theta एवं D V under bracket one minus sine theta. इसमें सही विकल्प होगा B, V upon sine theta. अब कैसे सही विकल्प होगा यह इसको देखा जा सकता है। स्नेल का नियम से क्रांतिक कोण तथा माध्यम के अपवर्तनांकों के बीच संबंध। जब प्रकाश किरण माध्यम वन से माध्यम दो में गमन करती है तो Sine C equal to जो कि स्नेल लॉ से प्राप्त होगा, साइन आई जब आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण, जब अपवर्तन कोण का मान जब प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर गमन करती है तथा आपतन कोण का मान यदि यदि अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाए तो उस आपतन कोण को, उस विशेष आपतन कोण को क्रांतिक कोण कहा जाता है। तो आई ही सी के इक्वल होगा और आर जब आर इक्वल टू नब्बे डिग्री तो sine i by sine r, sine r मतलब sine ninety equal to one हो जाएगा, तो sine C equals to sine C equal to N two by N one और mu two by mu one, अपवर्तनांक का संकेत एन या म्यू दोनों होता है, तो sine C equal to mu two by mu one, क्योंकि प्रकाश पहले माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रही है तो माध्यम दो का अपवर्तनांक ऊपर में लिखेंगे mu two by mu one, और अपवर्तनांक तथा वेग में संबंध होता है v equal to C by mu, mu equal to v equal to v equal to C by mu, मतलब अपवर्तनांक माध्यम का अपवर्तनांक उस माध्यम में प्रकाश का वेग का व्युत्क्रम अनुपाती होता है, क्योंकि निरपेक्ष अपवर्तनांक का सूत्र होता है म्यू ए इक्वल टू और N A equal to C by V, therefore V equal to V equal to mu equal to C by V, therefore V equal to C by mu. यहाँ म्यू टू है, म्यू टू है तो वन बाई we to हो जाएगा, और नीचे म्यू वन है तो वन बाई वी वन, इसलिए we one ऊपर चला आएगा और we to नीचे, V one by mu two by mu one equal to V one by V two, V one upon V two. Therefore sine C और क्रांतिक कोण तथा चाल में संबंध हो गया, sine C equal to V one by V two, V one by V one by V two, therefore here V one equal to V, मतलब प्रकाश का वेग माध्यम वन में we one के जगह पर भी दिया हुआ है, तो we to कित माध्यम दो में कितना होगा वेग ये मालूम करना है। तो we one दिया हुआ है तो we to कितना होगा, we one कितना दिया है, भी दिया है तो पहले माध्यम में, तो we to मालूम करना है, तो भी बटा we to मतलब sine C equal to V बटा V two, therefore V two को ऊपर कर देंगे और साइन सी को नीचे ले आएंगे, तो we two equal to मतलब दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल V two equal to V बटा साइन सी, तो ऑप्शन सी इसमें सही होगा, सॉरी ऑप्शन बी सही होगा, V upon V upon sine theta, V upon sine theta, V upon क्रांतिक कोण का मान सी के जगह पर कितना दिया है, थीटा दिया है, तो साइन सी के जगह यहाँ थीटा रखा जा सकता है, तो V two equal to V बटा साइन थीटा। तो सही उत्तर होगा, उत्तर सही उत्तर होगा option B V upon sine theta. प्रकाश का वेग माध्यम दो में होगा भी बटा साइन थीटा। यदि क्रांतिक कोण का मान कितना है, थीटा है, सी के जगह थीटा, और माध्यम वन में प्रकाश का वेग है भी, और प्रकाश किरण माध्यम वन से माध्यम दो में गमन करती है। अब क्वेश्चन नंबर एट, एक उत्तल लेंस को एक ऐसे द्रव में डुबाया जाए जिसका अपवर्तनांक लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर हो, मतलब लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक mu L equal to mu M, medium का अपवर्तनांक के बराबर हो गया, द्रव के अपवर्तनांक के बराबर हो गया, मतलब लेंस का जो अपवर्तनांक है मतलब म्यू एल लेंस का अपवर्तनांक, वह उस द्रव के अपवर्तनांक के इक्वल हो गया। मतलब उस माध्यम के अपवर्तनांक, पदार्थ के माध्यम, एक उत्तल लेंस को एक ऐसे द्रव में डुबाया जाए जिसका अपवर्तनांक मतलब उस द्रव का अपवर्तनांक लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर हो, तो वैसी स्थिति में मतलब द्रव का अपवर्तनांक जो होगा वह लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर है। मतलब म्यू जी, लेंस के अपवर्तनांक को अगर जी मान लिया जाए, जी संकेत से सूचित किया जाए म्यू जी, माने चूंकि लेंस किस पदार्थ का बना होता है, कांच का, तो लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक को म्यू जी से डिनोट किया जाए और द्रव के अपवर्तनांक को म्यू एल से डिनोट किया जाए, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, अब लेंस का अपवर्तनांक होगा जिस द्रव को डुबाएंगे उस माध्यम के सापेक्ष होगा, मतलब L mu G, that is mu G by mu L. तो लेंस की फोकस दूरी होगी ए शून्य, बी अनंत, सी घटेगी, डी बढ़ेगी। एक, ए, एक अच्छा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। तो यहाँ पर लेंस के, लेंस की फोकस दूरी और लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक, अपवर्तनांक तथा लेंस के दोनों वक्र पृष्ठों, वक्र तलों की वक्रता त्रिज्याओं, त्रिज्याओं के बीच संबंध होता है। One by F equal to mu minus one under bracket one by R one minus one by R two, अर्थात वन बाई एफ समानुपाती हो जाएगा किसके, म्यू माइनस वन के। यहाँ आर वन आर टू नियत है, किसी लेंस की दोनों वक्रता त्रिज्याओं की का मान नियत होगा किसी खास लेंस के लिए। तो यहाँ पर वन बाई एफ समानुपाती हो जाएगा किसके, म्यू माइनस वन के, लेंस निर्माण सूत्र से। अब यहाँ पर फोकस दूरी लेंस की एफ है और एम ए क्या है, एम यू क्या है, लेंस का अपवर्तनांक है, मतलब ये कांच का अपवर्तनांक है, माध्य किसके सापेक्ष, माध्यम के सापेक्ष जिसमें उसे रखा जाता है। अगर एयर के सापेक्ष रखा जाए, एयर में रखा जाएगा लेंस को, तो हम लिख सकते हैं mu G A, A mu G मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ ग्लास, कांच का अपवर्तनांक हवा के सापेक्ष। तो यहाँ पर जी हो गया, यहाँ जी हो गया, मतलब कांच, ये लेंस के मटेरियल, लेंस के पदार्थ, लेंस का पदार्थ जो कि कांच है उसका अपवर्तनांक हो गया। अब हवा में रहता तो एयर म्यू जी लिखते, लेकिन यहाँ पर किस में डुबाया गया है, किसी लिक्विड के अंदर डुबाया गया है जिसका अपवर्तनांक कांच के अपवर्तनांक के ही बराबर है, मतलब एल म्यू जी। यहाँ सफिक्स में बाईं साइड में एल लिख देंगे, L mu G minus one के समानुपाती हो गया। और चूंकि one by F equals to F, one by F समानुपाती होगा, चाहे इक्वल टू हो जाएगा, के देकर के इक्वल कर सकते हैं, तो ये समानुपाती हो जाएगा के इक्वल, ये इक्वल हो जाएगा किसके, वन बाई एफ इक्वल हो जाएगा सम कांस्टेंट के दे करके L mu G minus one, that is K समानुपाती नियतांक है, एल म्यू जी मतलब जिस माध्यम में रखा गया है, हवा में नहीं अब द्रव में रखा गया है, तो उसका अपवर्तनांक द्रव के लिए एल सिंबल का डिनोट यूज किया गया है। तो अब हो जाएगा वन म्यू टू। अब सापेक्ष अपवर्तनांक का सूत्र हम जानते हैं, प्रकाश किरण पहले माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है, तो वन म्यू टू मतलब mu two by mu one, यहाँ एल म्यू जी हो गया, तो म्यू जी बटा म्यू एल, म्यू जी बटा म्यू एल दोनों का मान समान है, म्यू एल माइनस वन। अब चूंकि म्यू जी बराबर म्यू एल है तो दोनों बराबर है, कट गया, कट के वन हो गया, तो वन माइनस वन कितना हो गया zero, K into zero that is zero. तो one by F is equal to zero, therefore F is equal to, therefore F is equal to one by F क्या हो गया, one by F is equal to zero, therefore F is equal to one by zero.
वन बाई जीरो, और वन बाई जीरो क्या होगा, अनंत होगा। तो लेंस की फोकस दूरी कितनी हो जाएगी, लेकर लेंस की फोकस दूरी अनंत हो जाएगी। तो ऑप्शन बी इसमें करेक्ट है। अब अगला क्वेश्चन देखा जाए, question number eight, multiple choice question. एक उत्तल लेंस ऐसे पदार्थ से बना है जिसका अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच है। इस लेंस को यदि जल, जिसका अपवर्तनांक mu equal to one point three three में डुबाया जाए तो लेंस किसके समान व्यवहार करेगा? ए अभिसारी या उत्तल लेंस, कन्वर्जिंग लेंस जैसा, बी अपसारी लेंस जैसा, मतलब अपसारी या अवतल लेंस जैसा, कनकेव लेंस जैसा, सी प्रिज्म जैसा और डी अपसारी दर्पण द्वारा। अब यहाँ पर उत्तल लेंस को ऐसे पदार्थ में डुबाया गया है, ऐसे पदार्थ से बना है, मतलब जिसका अपवर्तनांक 1.5 है, तो 1.5 तो अपवर्तनांक होता है कांच का, तो लेंस कांच से बना है, यह तो क्लियर है। लेकिन अब इसके लेंस को डुबाया जाता है किसमें, जल में, जिसका अपवर्तनांक कितना है, 1.33 है। मतलब जिस माध्यम में डुबाया जाता है, जल में डुबाया जाता है लेंस को, तो उसका अपवर्तनांक कांच का अपवर्तनांक से क्या है, कम है। तो वैसी स्थिति में लेंस व्यवहार करेगा कैसा, अभिसारी या उत्तल लेंस जैसा ही व्यवहार करेगा। तो ऑप्शन ए इसमें सही है, ऑप्शन ए करेक्ट है इसमें, अभिसारी या उत्तल लेंस जैसा व्यवहार करेगा, चूंकि लेंस को, लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक मतलब कांच का अपवर्तनांक 1.5 है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और उसे उस माध्यम में डुबाया, जल में डुबाया गया है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अपवर्तनांक 1.33 है, मतलब माध्यम का अपवर्तनांक कम है और लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक ज़्यादा है, तो ऐसी स्थिति में लेंस उत्तल लेंस जैसा ही व्यवहार करेगा। लेंस निर्माण सूत्र का उपयोग करके हम प्राप्त कर सकते हैं कि एफ का मान पॉजिटिव आएगा। लेंस निर्माण सूत्र one by F equal to mu minus one air mu g, और फिर जब पानी में डुबाएंगे तो एल म्यू जी हो जाएगा या वाटर म्यू जी हो जाएगा, लिक्विड के जगह यहाँ पर तो वाटर है, minus one, one by R one minus one by R two. तो उस फार्मूला का उपयोग करके हम देख सकते हैं कि यहाँ पर फोकस दूरी पॉजिटिव आएगी। और दूसरी स्थिति में अगर ये कहा जाता कि अगर एक उत्तल लेंस है जिसका अपवर्तनांक, जिसके पदार्थ का अपवर्तनांक 1.5 है और इसे 1.6 अपवर्तनांक वाले द्रव में डुबाया जाता है, तो अब लेंस कैसा व्यवहार करेगा? तो ऐसी स्थिति में लेंस व्यवहार करेगा अवतल लेंस जैसा, और उसमें लेंस निर्माण सूत्र का उपयोग करके फोकस दूरी का मान निगेटिव, फोकस दूरी का मान निगेटिव प्राप्त किया जा सकता है। और फोकस दूरी का निगेटिव मान, ऋणात्मक मान, यह दर्शाता है, यह बतलाता है कि लेंस की प्रकृति कैसी है, लेंस का नेचर कैसा है, अवतल है, कनकेव है। तो तब होगा, वैसा तब होगा जिस माध्यम में लेंस को डुबाया जाएगा उस लेंस का, उस माध्यम का अपवर्तनांक लेंस के अपवर्तनांक से अधिक हो, तब वह लेंस उस द्रव में डुबाने पर अवतल लेंस जैसा और या अपसारी लेंस जैसा, डाइवर्जिंग लेंस जैसा व्यवहार करेगा। तो ऐसा भी प्रश्न हो सकता है, लेकिन यहाँ पर प्रश्न में लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक 1.5 है और उसे जिस माध्यम में डुबाया गया है जल में, उसका अपवर्तनांक लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक वन फाइव से वन पॉइंट फाइव से कम है, वन पॉइंट थ्री थ्री है, तो ऐसी स्थिति में लेंस को उस द्रव में डुबाने पर लेंस उत्तल जैस लेंस जैसा या अभिसारी लेंस जैसा, जिसे अंग्रेजी में कन्वर्जिंग लेंस का कहा जाता है, वैसा बिहेव करेगा। एकदम क्लियर कट होना चाहिए कि अगर लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक माध्यम जिस माध्यम में उसे डुबाया गया है उसके अपवर्तनांक से कम हो तो लेंस उत्तल लेंस जैसा बिहेव करेगा, कॉन्वेक्स लेंस जैसा। और यदि माध्यम का ही अपवर्तनांक जिसमें लेंस को डुबाया गया है उसका अपवर्तनांक लेंस के अपवर्तनांक से ज़्यादा होगा तो ऐसी स्थिति में वह लेंस अवतल लेंस जैसा व्यवहार करेगा, जैसा कि एग्जाम्पल देखकर मैंने बतलाया। अब अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, यह भी एक बहुत अच्छा प्रश्न था, क्वेश्चन नंबर एट। अब क्वेश्चन नंबर नाइन, हवा में लेंस की फोकस दूरी एफ है एवं जल में कांच की फोकस दूरी, एवं जल में कांच की फोकस दूरी मतलब लेंस की फोकस दूरी, लेंस कांच ही के बना हुआ है, एफ डब्ल्यू है, के बीच निम्न में से कौन सा संबंध होगा? तो हवा में लेंस की फोकस दूरी और जल में लेंस की फोकस दूरी के बीच कौन सा संबंध सही है? और इसमें दिया है कि इसे जांच कर सकते हैं प्रयोग द्वारा, मतलब सूत्र के द्वारा भी प्राप्त कर सकते हैं। Mu g equal to three by two, mu W equal to four by three, जल का अपवर्तनांक, ये कांच का अपवर्तनांक mu g three by two, जल का अपवर्तनांक mu W four by three. Option A है F A equal to F W, option B है F A equal to four F W, मतलब हवा में फोकस दूरी जल में फोकस दूरी का चार गुना। उसके बाद है F W equal to four, F W equal to four F A, और डी विकल्प है F W equal to two F A. इसमें सही विकल्प होगा जल में अगर किसी उत्तल लेंस को डुबाया जाए जिसकी फोकस दूरी हवा में एफ ए है तो जल में फोकस दूरी एफ डब्ल्यू होगा फोर एफ ए। जब किसी उत्तल लेंस को जल में डुबाया जाता है, द्रव में डुबाने पर तो किसी भी द्रव में डुबाने पर लेंस की फोकस दूरी बढ़ेगी, लेकिन जल में डुबाने पर, खास करके जल में लेंस को अगर डुबाया जाए तो जल के अंदर लेंस को डुबाने पर लेंस की फोकस दूरी चार गुनी बढ़ जाती है। तो कौन सा रिलेशन सही होगा? F W equal to four F A, F W equal to four F A, मतलब एफ डब्ल्यू क्या है? जल में लेंस की फोकस दूरी एफ डब्ल्यू और हवा में फोकस दूरी एफ ए, तो एफ डब्ल्यू जल में लेंस की फोकस दूरी बराबर हवा में फोकस दूरी का चार गुना, F W equal to four F A, option C इसमें सही है। अब इसी प्रश्न को दे सकता था, दिया जा सकता है, पूछा जाता है कुछ बोर्ड्स एग्जामिनेशंस में, ट्वेल्थ, ट्वेल्थ Boards एग्जामिनेशंस में कि द्रव में, किसी द्रव में के अंदर लेंस को, उत्तल लेंस को डुबोने पर उसकी फोकस दूरी बढ़ती है, घटती है, कभी बढ़ती है, घटती है, परिवर्तित रहती है। तो किसी द्रव में या जल में किसी लेंस को पर उत्तल लेंस को डुबाने पर उसकी फोकस दूरी बढ़ जाती है, इस ढंग से भी पूछा जाता है। या जल में उत्तर किसी उत्तल लेंस को डुबोने पर उसकी शक्ति घटती है, बढ़ती है, कभी बढ़ती है, कभी बढ़ती है, और ऑप्शन डी अपरिवर्तित रहती है। ये तो फोकस दूरी है, फोकस दूरी तो बढ़ जाती है, उत्तल लेंस को जल में डुबाया जाएगा तो फोकस दूरी बढ़ जाएगी, चार जल में तो खासकर चार गुनी बढ़ जाती है, और किसी भी द्रव में डुबाने पर लेंस की फोकस दूरी बढ़ेगी, लेकिन जल में तो खासकर चार गुनी बढ़ेगी। लेकिन अगर शक्ति के रूप में देखा जाए तो फोकस दूरी बढ़ेगी तो शक्ति घट जाएगी। तो अगर जल में किसी उत्तल लेंस को डुबाया जाए तो उसकी फोकस दूरी तो चार गुनी बढ़ती है, लेकिन उसकी शक्ति घटेगी। तो अगर शक्ति करके आए तो शक्ति घटेगा, लेकिन फोकस दूरी तो बढ़ेगा। कितना से बढ़ेगा? चार गुना। और लेंस निर्माण सूत्र के हेल्प से one by F equal to mu minus one, one by R one minus one by, by R two सूत्र के से देखा जा सकता है कि हवा में फोकस दूरी एफ ए मालूम करके और फिर जल में फोकस दूरी एफ डब्ल्यू मानकर दोनों का रेशियो ले लेंगे तो वो संबंध आ जाएगा। अगर हवा में लेंस की फोकस दूरी, अगर इस पर प्रॉब्लम भी कभी कभी पूछता है कि हवा में लेंस की फोकस दूरी पंद्रह सेंटीमीटर है, बहुत बोर्ड एग्जामिनेशन में, ट्वेल्थ बोर्ड एग्जामिनेशन में लघु उत्तरीय प्रश्न में भी पूछ देता है कि हवा में लेंस की फोकस दूरी पंद्रह सेंटीमीटर है तो जल में डुबोने पर कितनी होगी, तो सीधे संबंध है F W equal to four F A, मतलब चार गुनी बढ़ जाएगी। तो अगर हवा में फोकस दूरी एफ ए है तो जल में फोकस दूरी साठ सेंटीमीटर हो जाएगी। अगर हवा में फोकस दूरी उत्तल लेंस की कितनी है, पच्चीस सेंटीमीटर है, तो जल में डुबोने पर फोकस दूरी कितनी हो जाएगी, चार गुना, four into F W, four into F A, that is four into twenty five, hundred centimetre. यदि जल, यदि हवा में फोकस दूरी बीस सेंटीमीटर है तो उस उत्तल लेंस, तो किसी उत्तल लेंस को हवा में किसी लेंस की फोकस दूरी अगर बीस सेंटीमीटर है तो उस लेंस को जल में डुबोने पर फोकस दूरी four into twenty, four into F A, that is four into twenty, eighty centimetre हो जाएगी। अब अगला क्वेश्चन देखा जाए, क्वेश्चन नंबर टेन। एक उभय उत्तल लेंस, एक बाई कॉन्वेक्स लेंस है, दोनों पृष्ठ उत्तल है और उसका अपवर्तनांक mu equal to one point five है कि प्रत्येक पृष्ठ या तल की वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्याएँ ट्वेंटी सेंटीमीटर है, मतलब आर वन are to दोनों ट्वेंटी है। लेंस की क्षमता होगी option A five D, option B ten D, option C two point five D, option D twenty D, जहाँ डी लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक है। कभी कभी पूछता है वस्तुनिष्ठ प्रश्न में, मल्टीपल, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में कि इनमें से किसकी क्षमता डायोप्टर होती है, क्षमता का मात्रक किनकी, किसकी क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है, तो उसमें चार ऑप्शन रहेगा, एक सही ऑप्शन रहेगा लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक डायोप्टर होता है, या लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक होता है, चार ऑप्शन रहेगा। तो उसमें सही ऑप्शन क्या होगा, सही ऑप्शन होगा डायोप्टर। तो ऐसा भी प्रश्न हो सकता है, लेकिन यहाँ पर तो प्रॉब्लम है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न में भी ऑब्जेक्टिव प्रॉब्लम है कि बाई कॉन्वेक्स लेंस है तो उसकी फोकस दूरी वक्ता अपवर्तनांक कितना है, अपवर्तनांक है यहाँ बाई कॉन्वेक्स लेंस है, दोनों पृष्ठ बाई कॉन्वेक्स लेंस है, तो बाई कॉन्वेक्स लेंस है तो फर्स्ट सतह, पहला पृष्ठ, पहला तल और दूसरा तल दोनों की वक्रता त्रिज्या समान है, मतलब R one equal to R two equal to है, दोनों की वक्रता त्रिज्या समान है ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब इसमें से आर वन माने पहले वह तल की जो त्रिज्या होगी वह धनात्मक होगी क्योंकि उसका वक्रता केंद्र दाईं ओर होगा, जबकि दूसरा द्विउत्तल लेंस के बाई कॉन्वेक्स लेंस के दूसरे तल की या दूसरे पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या ऋणात्मक होगी क्योंकि उसका वक्रता केंद्र लेफ्ट साइड में होगा। तो आर वन इक्वल टू क्या हो जाएगा इसमें, ये दोनों R one R two equal to R हो गया, इक्वल टू आर, तो R one equal to plus R हो जाएगा, इसको आर मान लेते हैं, आर इक्वल टू ट्वेंटी, तो R one equal to plus R का मतलब है प्लस ट्वेंटी सी एम, और R two equal to minus R, minus R का मतलब है माइनस ट्वेंटी सी एम। चिन्ह परिपाटी का उपयोग करने पर अब लेंस निर्माण सूत्र है वन बाई एफ, क्षमता निकालना है तो फोकस दूरी निकल जाएगा लेंस निर्माण सूत्र से, one by F equal to one by F, और लेंस के पदार्थ का अपवर्तनांक भी दिया हुआ है, और यहाँ पर स्पष्ट है कि लेंस हवा में है, जल में नहीं रखा हुआ है, तो हवा के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक वन पॉइंट फाइव हो जाएगा, तो mu minus one, mu minus one, mu g हुआ एयर के रिस्पेक्ट में माना जाएगा, one mu g minus mu, mu g with respect to air minus one, one by R one minus one by R two. अब यहाँ हो गया एयर म्यू जी कितना हो गया, एयर म्यू जी दिया है, म्यू जी अपवर्तनांक है one point five minus one, one by R one, तो one by R one equal to plus R, one by plus twenty minus one by minus twenty, R two equal to minus R, R two equal to minus R lens के दूसरे पृष्ठ के लिए, तो one by twenty plus minus minus plus हो जाएगा, one by twenty plus one by twenty bracket के अंदर, तो two by twenty, two by twenty माने one by ten, zero point five minus one तो ये जीरो पॉइंट फाइव हो गया, और one by F equals to zero point five into two upon twenty, two upon twenty कितना हो गया, वन बाई टेन हो गया, one upon ten that is five upon hundred, नीचे हो जाएगा हंड्रेड पॉइंट फाइव है तो टेन से मल्टीप्लाई हो जाएगा नीचे, तो ट्वेंटी हो गया, one by F equal to one by F equal to twenty, one by twenty, therefore F equal to twenty C M, therefore power of the lens is, power आप जानते हैं फार्मूला, एफ आ गया कितना, फोकस दूरी आ गया लेंस का, F equal to plus twenty C M, plus twenty C M that is twenty by twenty by hundred metre, twenty by hundred metre, one by five metre, चूँकि लेंस का एसआई मात्रक डायोप्टर होता है तो उसमें फोकस दूरी को मीटर में रखना होगा, मीटर में व्यक्त करना होगा, तो one by F equal to twenty C M that is one by five metre, इसलिए लेंस की क्षमता जो होगी P equal to one by F, P equal to one by F होता है, फोकस दूरी का व्युत्क्रम होता है क्षमता, और F equal to one upon one by five हो गया, मीटर में है फोकस दूरी, तो लेंस की क्षमता के का मात्रक डायोप्टर होगा तो फाइव डायोप्टर, फाइव ऊपर चला जाएगा फाइव डी, तो सही विकल्प इसमें होगा फाइव डी, ऑप्शन ए सही है। ऑप्शन ए को ओ एम आर सीट में कलर करना होगा।
अब M C Q eleven, question number eleven, वस्तुनिष्ठ प्रश्न। यदि समान फोकस दूरी एफ के दो अभिसारी लेंस, अभिसारी लेंस का मतलब होता है उत्तल लेंस, कन्वर्जिंग लेंस, वह लेंस जो प्रकाश किरणों को प्रधान अक्ष के किसी बिंदु पर फोकस करता है, एक दूसरे के संपर्क में रखे हों, मतलब दो अभिसारी लेंस हैं जिनकी फोकस दूरी समान है, प्रत्येक की फोकस दूरी स्मॉल एफ है, एक दूसरे के संपर्क में कांटेक्ट में रखे हैं, सटे हुए हैं, तो संयोग की फोकस दूरी क्या होगी। अब फोकस दूरी निकालने के लिए एक सूत्र होता है वन बाई एफ, संयोग की समतुल्य फोकस दूरी, दोनों दो लेंसों के संयोग की समतुल्य फोकस दूरी one by F equal to one by F one plus one by F two, और एफ वन एफ टू उसे डायरेक्ट एलसीएम लेने के बाद डायरेक्ट उसको F equal to F one F two upon F one plus F two, और यहाँ पर एफ वन एफ टू दोनों इक्वल है तो संयुक्त फोकस दूरी हो जाएगी F equal to F equals to F one F two, तो एफ वन भी एफ है, एफ टू भी एफ है, upon F one plus F two, F plus F, that is two F, two F upon two F into F that is F square upon two F, that is F से एफ कैंसिल हो गया, न्यूमरेटर में एफ स्क्वायर है और नीचे टू एफ है तो एफ से एफ कैंसिल हो गया, तो F upon two that is F upon two. संयोग की कुल फोकस दूरी कितनी हो जाएगी, एफ अपॉन टू, यही आंसर होगा F upon two. Option C इसमें करेक्ट है। और यही, यह एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, अ, क्वेश्चन है जिसे, अ, सभी स्टेट बोर्ड्स, लगभग सभी state boards, twelfth state boards examinations में, अ, पूछा जाता है, सभी राज्यों की बोर्ड की परीक्षाओं में इसे प्रायः पूछा जाता है। तो, अ, इसका आंसर होगा एफ अपॉन टू। दो समान फोकस दूरी स्मॉल एफ के दो उत्तल लेंस, अभिसारी lens, converging lens, convex lens एक दूसरे के सटे हों तो उनके संयोग की कुल फोकस दूरी कितनी होगी, एफ बाई टू, जो कि फार्मूला किससे, संयुक्त फोकस दूरी का formula F equal to F one F two upon F one plus F two. यहाँ दोनों एफ वन एफ टू बराबर है, एफ के बराबर है, तो F into F upon F plus F that is F square by two F that is F upon two. तो इसमें करेक्ट, अ, आंसर है एफ बाई टू, जो कि ऑप्शन सी में है, तो ऑप्शन सी सही है। नाउ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, दो लेंस जिनकी क्षमता, अ, माइनस पंद्रह डी एवं प्लस फाइव डी है को संपर्कित, अ, संयुक्त करने पर, मतलब एक दूसरे के सटाकर स-, एक दूसरे के संपर्क में रखने पर, अ, समायोजन की फोकस दूरी होगी। फोकस दूरी मालूम करना है। ए ऑप्शन है माइनस बीस सी एम, बी है माइनस टेन सी एम, सी है प्लस टेन सी एम और डी है प्लस ट्वेंटी सी एम। तो दो संयोग, दो लेंसों के संयोग की कुल फोकस, कुल क्षमता, कुल फोकस दूरी का सूत्र हमने देखा अभी। कुल फोकस, कुल क्षमता के लिए भी सूत्र है क्योंकि संयोग की फोकस दूरी को लिखा जा सकता है सूत्र को one by F equal to one by F one plus one by F two. तो अगर वन बाई एफ, जहाँ एफ समतुल्य दोनों लेंसों के संयोग की कुल फोकस दूरी है, तो कुल क्षमता कितनी हो जाएगी, one by F equal to P. One by F one के लिए वन बाई एफ वन क्या होगा, पहले लेंस की क्षमता, और दूसरे लेंस की क्षमता कितनी होगी, पहले लेंस यहाँ अवतल लेंस है, निगेटिव साइन है तो ये अवतल लेंस होगा, इसकी क्षमता दी हुई है पी वन माइनस पंद्रह डी, और दूसरे लेंस की क्षमता P two plus five D है। तो लेंस की कुल क्षमता का सूत्र हो गया P equal to P equals to P one plus P two. केवल इसमें दो लेंस हैं जिनकी क्षमताएं दी हुई हैं अलग अलग, तो इनके संयोग की सम, कुल क्षमता कितनी होगी, वैसा भी प्रश्न पूछा जाता है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन क्वेश्चंस में वैसा भी प्रश्न पूछा जाता है कभी-कभी। तो उसमें केवल केवल ये formula P equal to P one plus P two का यूज करके सीधे हम कुल फोकस दूरी कुल क्षमता निकाल लेंगे, लेकिन यहाँ क्षमता निकाल करके फिर फोकस दूरी मालूम करनी है। तो P one plus P two that is minus पंद्रह D plus five D that is minus ten D, क्षमता हो गया माइनस टेन डी। अब फोकस दूरी और क्षमता में क्या संबंध होता है, P equal to one by F, F को मीटर में रखना होगा क्योंकि लेंस की क्षमता का ऐसा ही मात्रक डायोप्टर है, इसलिए लेंस की क्षमता F equal to one by P that is one upon P equal to minus ten D, तो माइनस टेन डी है लेकिन फोकस दूरी क्या होगा, अब मीटर में व्यक्त होगा, एसआई मात्रक डायोप्टर है, तो one by minus one by ten metre, और इसको सेंटीमीटर में लाना है तो one metre equal to hundred C M, तो hundred upon minus hundred upon ten that is minus hundred upon ten that is ten minus ten C M, तो इसका आंसर हो गया माइनस टेन सी एम। इस कुल फोकस दूरी का मान हो गया, दोनों लेंसों के संयोग की फोकस दूरी का मान हो गया minus ten C M. Option B इसमें, ऑप्शन बी में है माइनस टेन सी एम, सो इसलिए ऑप्शन बी सही है। ऑप्शन बी को ओ एम आर सीट पर बी के सर्किल को पूरा कलर करना होगा ब्लू और ब्लैक पेन से। तो ऐसा प्रश्न क्वेश्चन ट्वेल्व जैसा प्रश्न अक्सर पूछता है। हो सकता है कि जो क्षम लेंस की क्षमता है उसका मान अलग अलग हो, लेकिन इस तरह का क्वेश्चन सभी बोर्ड परीक्षाओं में, सभी राज्यों की बोर्ड परीक्षाओं में पूछा जाता है। कोई भी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, राजस्थान बोर्ड हो, कहीं भी किसी भी बोर्ड में, झारखंड बोर्ड हो, उत्तराखंड बोर्ड हो, कहीं भी किसी भी बोर्ड में इस ढंग का प्रश्न पूछा जाता है। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मृग मरीचिका का कारण है। मृग मरीचिका रेगिस्तानों में उत्पन्न होता है या रेगिस्तान में उत्पन्न होता है तथा उससे मृग मरीचिका जैसी ही घटना कोलतार की सड़कों पर गर्मी के दिनों में, कोलतार की सड़कों पर वैसा अनुभव होता है, उस ढंग की मृग मरीचिका जैसी घटना का वही घटना लगभग जैसा कि रेगिस्तान में होता है, उसमें मृग या किसी दूसरे आदमी को, प्रेक्षक को दूर देखने पर जल दिखाई देता है, जलाशय का आभास आभास होता है। उसी ढंग से कोलतार की सड़क सड़कों पर भी चिकनी सड़कों पर भी गर्मी के दिनों में दूर से देखने पर लगेगा कि सड़क पर पानी है, वैसा जलाशय का माने जल का आभास होता है। तो और ये गर्मी के दिनों में होता है, प्राय रेगिस्तानों में और कोलतार की सड़क पर। तो मृग मरीचिका का कारण है, ऑप्शन ए है प्रकाश का व्यतिकरण, बी इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, व्यतिकरण को अंग्रेजी में कहा जाता है, बी प्रकाश का विवर्तन डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, सी प्रकाश का पूर्णांतिक परावर्तन तथा डी विवर्तन। तो इसमें सही ऑप्शन है इसका प्रकाश का पूर्णांतिक परावर्तन। प्रकाश का पूर्णांतिक परावर्तन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन मृग मरीचिका का कारण है, उस पर आधारित है। प्रकाश का पूर्णांतिक परावर्तन का एक अनुप्रयोग भी है मृग मरीचिका, जिसे पढ़ना भी है इस चैप्टर में, Ray optics and optical instrument, किरण प्रकाश की एवं प्रकाशीय यंत्र, Chapter 9 में, Class 12 में पढ़ना भी है। तो मृग मरीचिका का कारण है प्रकाश का पूर्णांतिक परावर्तन, ऑप्शन सी करेक्ट है। अब क्वेश्चन नंबर 14, प्रकाश तंतु संचार, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रकाश तंतु प्रकाश तंतु संचार, ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन अंग्रेजी में, निम्न में से किस घटना पर आधारित है? ए पूर्णांतिक परावर्तन, बी विचलन डेविएशन, सी व्यतिकरण इंटरफेरेंस और डी उपरोक्त सभी। तो इसमें से भी सही आंसर इसमें यह भी प्रकाश तंतु संचार भी पूर्णांतिक परावर्तन का एक अनुप्रयोग है। तो प्रकाश तंतु संचार भी पूर्णांतिक परावर्तन टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की घटना पर आधारित है। ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन, अंग्रेजी में प्रकाश तंतु संचार को ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन कहा जाता है, वह पूर्णांतिक परावर्तन की घटना पर ही आधारित है। ऑप्शन ए करेक्ट है, इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर 15, निम्न में से किसका अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है? चार ऑप्शंस हैं दिए गए, ए है कांच, बी है जल, सी लोहा, डी हीरा। तो इसमें चारों में से हीरा का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, जो कि लगभग 2.42, यहाँ ब्रैकेट में मैं लिख भी देता हूँ इसे। तो हीरा का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है चार दिए हुए चीज़ों में। अलग से भी इस पर प्रश्न पूछा जाता है कि हीरा का अपवर्तनांक लगभग कितना होता है, तो उसमें एक मान लगभग 2.42 भी होगा और अन्य मान इससे कम होंगे, तो वह भी वो क्वेश्चन हो सकता है। इसलिए हीरा का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, कितना मान होता है उसको भी मैंने लिख दिया, क्योंकि अगर मान पूछेगा तो ऊपर भी एक वस्तुनिष्ठ प्रश्न बन सकता है, जैसे कि बिहार बोर्ड में पूछा गया था कि हीरा का अपवर्तनांक लगभग होता है, तो हीरा का अपवर्तनांक लगभग दो, टू पॉइंट फोर टू, इसका कोई मात्रक नहीं होता है, हीरा का केवल संख्यात्मक मान होता है अपवर्तनांक का, क्योंकि दो समान चीज़ों का अनुपात है। अब क्वेश्चन नंबर 16, किसी प्रिज्म पर एक वर्णी प्रकाश के आपतित होने पर निम्न में से कौन सी घटना होती है? एक बहुत ही अच्छा प्रश्न है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, एमसीक्यू। किसी प्रिज्म पर एक वर्णी प्रकाश के, मतलब मोनोक्रोमेटिक लाइट के प्रिज्म पर आपतित होने पर, इंसिडेंट होने पर कौन सी घटना निम्न में से कौन सी घटना होती है? ऑप्शन ए है वर्ण विक्षेपण, बी विचलन, सी व्यतिकरण, डी उपरोक्त सभी। इसमें से तो व्यतिकरण होगा नहीं, इसलिए कि व्यतिकरण तो दो कला संवर्त स्रोतों के माध्यम में अध्यारोपण के कारण उत्पन्न होती है, तो यह तो होगा नहीं। विचलन और वर्ण विक्षेपण, प्रिज्म से वर्ण विक्षेपण की घटना होती है, लेकिन कब होती है? जब श्वेत प्रकाश होती है तब। श्वेत प्रकाश प्रिज्म से गुजरने पर उसके सात अवयवी रंगों में विभक्त हो जाती है। प्रिज्म से गुजरने पर श्वेत प्रकाश व्हाइट लाइट सात कंस्टिट्यूएंट कलर्स में, जिसको विबग्योर कहा जाता है, बयानी पिनाला, तो सात रंग में विभक्त हो जाती है। लेकिन कब? जब श्वेत प्रकाश होगा, व्हाइट लाइट होगा तब। यहाँ एक वर्णी प्रकाश है जो कि केवल एक ही रंग का प्रकाश, तो सोडियम को एक वर्णी प्रकाश स्रोत माना जाता है जिससे पीले रंग का प्रकाश उत्सर्जित होता है। हालांकि उसमें भी दो तरंग लंबाइयाँ होती हैं, लेकिन दोनों तरंग लंबाइयों का अंतर काफ़ी कम होता है, five eight nine six, five eight nine six angstrom और five eight nine zero angstrom, छः एंगस्ट्रम का केवल अंतर है, इसलिए उसका औसत मान ले लिया जाता है दोनों तरंग लंबाइयों का। ये पीले रंग के प्रकाश से उत्पन्न, पीले रंग के प्रकाश का, तो इसलिए पीले रंग के प्रकाश को माना जाता है एक वर्णी प्रकाश हो। तो जब, जब लेकिन जब एक ही रंग का प्रकाश आपतित होगा प्रिज्म पर तो फिर उसका वर्ण विक्षेपण होने का प्रश्न नहीं है, सात रंगों में विभक्त होने का प्रश्न ही नहीं है, सात रंग है ही नहीं, एक रंग है तो सात रंग कहाँ से मिलेगा, कैसे विभक्त होगा? तो श्वेत प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होता है, इसलिए वर्ण विक्षेपण भी नहीं होगा। लेकिन विचलन, विचलन होता है, वर्ण विक्षेपण श्वेत प्रकाश का भी होता है, उसमें भी विचलन होता है, दोनों घटना होती है, वर्ण विक्षेपण तथा विचलन। लेकिन जब एक वर्णी प्रकाश आपतित हो गया प्रिज्म पर तो केवल विचलन होगा, मतलब प्रिज्म से निर्गत होने के बाद एक वर्णी प्रकाश अपने पूर्व पथ से जितने कोण से मुड़ जाती है उसे विचलन कोण कहा जाता है। तो इसलिए प्रिज्म से गुजरने के बाद, प्रिज्म पर आपतित होने के बाद एक वर्णी प्रकाश स्रोत अपवर्तित होकर प्रिज्म के दोनों अपवर्तक सतहों से अपवर्तित होकर दो बार अपवर्तित होगी दोनों पृष्ठों से, उसके बाद प्रिज्म से बाहर निकलेगी, निर्गत होगी, तो अपने पूर्व पथ की दिशा से कुछ कोण से मुड़ जाती है, मतलब अर्थात एक वर्णी प्रकाश स्रोत का प्रिज्म के द्वारा विचलन होगा। तो सही करेक्ट आंसर है विचलन, डेविएशन। मोनोक्रोमेटिक लाइट का प्रिज्म के द्वारा केवल डेविएशन होगा, एक वर्णी प्रकाश स्रोत का प्रिज्म से परावर्तित होने पर केवल वो विक्षेपित विचलित होगी। अब क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, वर्ण विक्षेपण क्षमता के लिए निम्न में से कौन संबंध सही है? यह भी कुछ बोर्ड की परीक्षाओं में पूछा जाता है, बिहार बोर्ड में भी पूछा जा चुका है। वर्ण विक्षेपण क्षमता के लिए निम्न में से कौन संबंध सही है? ऑप्शन ए है omega mu V minus mu R upon mu Y minus mu Y minus one, B है ओमेगा इजकल टू, वर्ण विक्षेपण क्षमता का संकेत ओमेगा होता है, तो omega equal to mu V minus mu R into mu Y minus one, C W omega equal to sorry omega equal to mu V minus one बटा mu V minus mu R, और D mu V into mu R बटा divided by upon mu Y minus one. यहाँ पर म्यू वाई क्या है? माध्य किरण का विचलन है। प्रिज्म से वर्ण विक्षेपित सात रंगों में से पीले रंग के प्रकाश को माध्य किरण कहा जाता है। तो माध्य किरण का, माध्य किरण के लिए प्रिज्म के पदार्थ कांच का अपवर्तनांक है कौन? म्यू आई। म्यू भी क्या है? बैंगनी रंग के प्रकाश के लिए वायलेट, we for violet, तो बैंगनी रंग वायलेट लाइट के लिए प्रिज्म के पदार्थ का, प्रिज्म के मटेरियल का अपवर्तनांक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। म्यू आर क्या है? लाल रंग के प्रकाश के लिए प्रिज्म के पदार्थ कांच का अपवर्तनांक है। तो इसमें वर्ण विक्षेपण क्षमता के लिए सबसे ये इसमें सही उत्तर है ओमेगा, वर्ण विक्षेपण क्षमता जिसका संकेत ओमेगा होता है, omega is equal to mu V minus mu R बटा mu minus one. Option A सही है इसमें, बाकी सब ऑप्शन गलत हैं। अब क्वेश्चन एटीन, यह भी प्रिज्म से अपवर्तन, एक पतले प्रिज्म से अपवर्तन के लिए यह सूत्र है, प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक और एन, जिसे एन दिया है, म्यू से भी सूचित किया जाता है, लेकिन यहाँ प्रश्न में एन है, और प्रिज्म का अपवर्तक कोण के बीच संबंध होता है। एक पतले प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण होता है, एक पतले प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण एन अपवर्तनांक एवं एक ए प्रिज्म कोण वाले पतले प्रिज्म का न्यूनतम विचलन कोण होता है। ऑप्शन ए है one minus N into A, option B है N minus one into A, C है N plus one into A और डी है one plus N, one plus N जहाँ एन अपवर्तनांक है प्रिज्म के पदार्थ का और इंटू ए स्क्वायर। ए क्या है? प्रिज्म का अपवर्तक कोण है, दोनों अपवर्तक पृष्ठों, प्रिज्म के दोनों अपवर्तक पृष्ठों के बीच का कोण। तो इसमें सही विकल्प है N minus one into A. Delta formula होता है, पतले प्रिज्म से उत्पन्न विचलन का सूत्र होता है delta is equal to N minus one into A और mu minus one into A, जहाँ एन या म्यू प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक है। तो सही विकल्प होगा B equal to N minus one into A, delta is equal to N minus mu, N minus sorry N minus one into A. चारों विकल्प में से बी ऑप्शन सही है। डेल्टा एम, यहाँ न्यूनतम विचलन कोण है, तो न्यूनतम विचलन के लिए डेल्टा एम संकेत, डेल्टा की जगह डेल्टा एम रख देंगे, एम फॉर मिनिमम, न्यूनतम विचलन के लिए delta M is equal to N minus one into A, लेकिन कब? जब प्रिज्म पतला हो तब। ऐसे प्रिज्म से अपवर्तन का सूत्र होता है, जब प्रिज्म मोटा हो, नॉर्मल प्रिज्म हो जिसका अपवर्तक कोण साठ डिग्री होता है एक सामान्य प्रिज्म के लिए, तो उस स्थिति में प्रिज्म से अपवर्तन का सूत्र होता है, उसके प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक प्रिज्म का अपवर्तक कोण तथा न्यूनतम विचलन कोण में संबंध होता है mu is equal to sine A plus delta M by two upon sine A by two. तो ये नॉर्मल प्रिज्म के लिए, लेकिन पतला प्रिज्म अगर हो तो उससे अपवर्तन का उससे उस प्रिज्म, पतले प्रिज्म से अपवर्तन का सूत्र, मतलब अपवर्तन का सूत्र के लिए फिर जो न्यूनतम विचलन कोण होगा delta M is equal to N, N minus one into A, जब प्रिज्म के पदार्थ का अपवर्तनांक एन है तब। अब इसी प्रश्न, क्वेश्चन प्रश्न संख्या eighteen multiple choice, multiple choice question के डिस्कशन के साथ यह वीडियो समाप्त होता है। अभी इसमें कुछ और प्रश्न बचे हैं जो कि मुख्य रूप से प्रकाशीय यंत्र तथा दृष्टि दोष पर आधारित हैं। इसके अलावा प्रिज्म का, प्रिज्म से वर्ण विक्षेपण पर भी आधारित एक दो प्रश्न हो सकता है। तो इसी प्रश्न को अब उस, उसके लिए, लेकिन उसके लिए अब एक अलग वीडियो बनाना होगा, अलग वीडियो उसके लिए एक अलग वीडियो चाहिए, इसलिए कि यह वीडियो अगर इसी में, इसी वीडियो में उन सभी प्रश्नों को भी शामिल किया जाए जो कम से कम दस बारह प्रश्न और होंगे, तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो इसको देखते हुए अगले पार्ट में, ये Part 1 है एमसीक्यूज का Part 1 है, Chapter 9 किरण प्रकाशीय एवं प्रकाशीय यंत्र, Ray Optics and Optical Instrument, Class 12 Physics का, खास करके हिंदी माध्यम से तैयारी करने वाले छात्रों के लिए बहुत ही के लिए बहुत ही उपयोगी, इसलिए कि इसमें वो वैसे ही प्रश्न शामिल किए गए हैं जो कि विभिन्न राज्यों की बोर्ड, ट्वेल्थ बोर्ड्स की परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं या अक्सर पूछे जाते हैं। तो यह वीडियो आप लोगों के लिए मेरे समझ से काफ़ी उपयोगी साबित होगा परीक्षा के बारहवीं बोर्ड की परीक्षाओं के लिए, तो इसे ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है। लेकिन बचे हुए प्रश्नों को, इस चैप्टर के बचे हुए वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को मैं जल्द ही दूसरा वीडियो में उसे शामिल कर आप लोगों को के बीच जल्द ही आऊँगा, यूट्यूब में उसे अपलोड करूँगा। यदि यह वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो आप लोग इसे लाइक करें, दूसरों से शेयर करें तथा अधिक से अधिक संख्या में सब्सक्राइब करें यदि वीडियो पसंद आता हो तो, अन्यथा कोई बात नहीं। तो थैंक यू वेरी मच।